हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप मुझे स्क्रीन पर दिखाए गए WhatsApp नंबर के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। अब आप पा सकते हैं अपनी कुंडली, वो भी 5 साल की भविष्यवाणी के साथ। या कुंडली पाने के लिए आप ज्योतिष डॉट कॉम पर जा सकते हैं और यह साइट का जो लिंक है वो आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश फॉर्मेशन में नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफी अच्छी लंबाई में नजर आ रही हैं। सभी फिंगर्स के बीच में आपको कुछ हल्के गैप्स बनते हुए, कुछ इस तरह के गैप्स इनकी सभी फिंगर्स के बीच में आपको नजर आ रहे होंगे। इस तरह के गैप्स का होना नेटिव की इंडिपेंडेंट अप्रोच को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं जो काम करने की एक बार ठान लेते हैं फिर उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव, थोड़ी जिद्दी और रिबिलियन टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम लंबाई की बात करें तो इनकी जो तर्जनी उंगली है काफी अच्छी लेंथ में नजर आ रही है, बिल्कुल स्ट्रेट है। इस तरह की गुरु फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज काफी अच्छी रहेंगी। ऐसे व्यक्ति नॉलेजेबल होते हैं, ज्ञानवान होते हैं, थोड़ी आध्यात्मिक पर्सनैलिटी भी ऐसे व्यक्ति की मिडिल एज के बाद बनती है। और ऐसे नेटिव दूसरों को सही रास्ता दिखाने वाले, दूसरों को गाइड करने वाले होते हैं। अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन के जरिए लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत ऐसे व्यक्ति के भीतर आपको देखने को मिलेगी। शनि फिंगर की बात की जाए तो काफी अच्छी लंबाई में, लेकिन थोड़ी सी टिल्टेड फिंगर आपको नजर आएगी। शनि फिंगर का टिल्टेड होना नेटिव के जीवन में स्ट्रगल को बढ़ाता है। ऐसे व्यक्ति बेशक काफी मेहनती होते हैं जिनकी यह फिंगर लंबी हो। एक डिसिप्लिन पर्सनैलिटी, एक न्यायप्रिय और अनुशासन प्रिय टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की देखने को मिलेगी। लेकिन ऐसे व्यक्ति को अपने करियर की शुरुआत में अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है। अगर हम बात करें इनकी सूर्य फिंगर की तो आप देख पाएंगे यह फिंगर लंबाई में काफी अच्छी है। इस फिंगर की जो लेंथ है आपको इनकी तर्जनी के लगभग इक्वल पहुंचती हुई नजर आएगी। और इस तरह की लंबी सूर्य फिंगर का होना एक क्रिएटिव टाइप की पर्सनैलिटी को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति की आर्टिस्टिक क्वालिटीज काफ़ी अच्छी होती हैं, ऐसे व्यक्ति काफ़ी क्रिएटिव नेचर के होते हैं। एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में ऐसे व्यक्ति कामयाब रहते हैं जिनकी यह फिंगर अच्छी लेंथ में हो, लेकिन साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति जिनकी सूर्य फिंगर लंबी होती है, थोड़े रिस्क टेकर टाइप के होते हैं, जीवन में रिस्क लेने से नहीं डरते। कई बार तो अपनी इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी इनको रिस्क लेते हुए देखा जा सकता है। ऐसे व्यक्ति कई बार अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहाँ पर लॉस की संभावनाएँ हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग्स हैं, ऐसी चीज़ों में भी नेटिव की रुचि आपको देखने को मिल सकती है। इनकी मरकरी फिंगर की बात की जाए तो काफ़ी अच्छी लेंथ में यह फिंगर आपको नजर आएगी, जिस वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छे रहते हैं। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी स्ट्रांग होता है, लेकिन यह फिंगर आपको हल्की सी लो सेट नजर आएगी। अगर हम इनकी फिंगर्स के बिल्कुल नीचे एक लाइन ड्रॉ करें तो आपको कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी गुरु फिंगर, इनकी शनि फिंगर और सूर्य फिंगर तीनों की तीनों हाई सेट हैं, जबकि इनकी मरकरी फिंगर यहाँ नीचे से हल्का सा नीचे से शुरू होती हुई जो इंडिकेट करती है थोड़ी शाई टाइप की, थोड़ी हेजिटेशन भरी नेचर को भी, जबकि इनके कम्युनिकेशन स्किल्स के ऊपर इस फिंगर के लो सेट होने का कोई भी नेगेटिव प्रभाव नहीं होगा, क्योंकि इनकी मरकरी फिंगर की जो लंबाई है वो काफ़ी अच्छी नजर आ रही है। बात करते हैं इनके माउंट्स की। आप यहाँ पर देख पाएंगे इनका जो गुरु पर्वत का एरिया है काफ़ी उभरा हुआ और बृहस्पति माउंट का उभरा हुआ होना यानी प्रोमिनेंट होना काफ़ी भाग्यशाली माना जाता है। यह माउंट अगर किसी व्यक्ति का इस तरह से उठा हुआ हो तो ऐसे व्यक्ति की रुचि अध्यात्म में भी रहती है। ऐसे व्यक्ति दूसरों की हेल्प करने वाले होते हैं और एक बहुत अच्छी पर्सनैलिटी, एक आदर्शवादी नेचर के तौर पर भी ऐसे व्यक्ति को देखा जा सकता है। आप यहाँ पर देख पाएंगे कुछ आड़ी रेखाएं जिन्हें हम लाइंस ऑफ सिंपैथी कहते हैं। ऐसी रेखाओं का गुरु पर्वत पर होना नेटिव को सिंपैथेटिक स्वभाव का बनाता है। ऐसे व्यक्ति दूसरों की प्रॉब्लम्स को समझने वाले होते हैं। और यहाँ पर जो सबसे ऊपर वाली यह रेखा आपको नजर आ रही है, इस रेखा को गुरु वलय या फिर रिंग ऑफ सोलोमन का नाम दिया जाता है। ऐसी रेखा अगर यहाँ पर मौजूद हो तो यह नेटिव को थोड़ी वैराग्य की भावना भी दे सकती है, लेकिन ऐसे व्यक्ति 40 वर्ष की एज के बाद समाज में बहुत अच्छा नाम बना पाने में, बहुत अच्छी पहचान बना पाने में कामयाब होते हैं और काफ़ी अच्छा मान सम्मान सोसाइटी में ऐसे व्यक्ति को ज़रूर मिलता है। अगर हम शनि की बात करें तो शनि का माउंट आपको हल्का सा दबता हुआ नजर आएगा। और शनि पर्वत जिन लोगों का दब रहा होता है, ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में संघर्ष अधिक करना पड़ता है। अपने कंफर्ट जोन से निकलकर भी ऐसे व्यक्ति को काम करना पड़ सकता है जिनका शनि पर्वत दब रहा हो। अगर इनके हाथ में इनकी शनि रेखा की बात की जाए तो आप देख पाएंगे चंद्र पर्वत से शुरू होने वाली इनकी शनि रेखा आपको नजर आएगी। यहां से अगर कोई रेखा शुरू हो तो नेटिव को जीवन में कई लंबी दूरी की यात्राएं करने को मिलती हैं। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में अपने जन्म स्थान से दूर किसी दूसरे स्थान पर जाकर बस सकते हैं, परमानेंटली किसी और जगह जाकर रह सकते हैं। इस तरह की संभावनाएं भी रहती हैं। और आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो भाग्य रेखा है बीच में आकर आपको हल्का सा स्ट्रेस लाइंस की वजह से कटती हुई नजर आएगी। कुछ ऐसी रेखाएं जो इनकी फेट लाइन को क्रॉस कर रही हैं, इनकी वजह से नेटिव को जीवन में काफी सारे अप्स एंड डाउन्स का सामना भी करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर इनके हाथ में जो रेखा है लगभग 36 की एज के बाद काफी अच्छी स्ट्रेंथ में है, जो 36 की एज के बाद काफी अच्छी तरक्की की तरफ भी इंडिकेशन दे रही है। इनके हाथ में आपको यहाँ पर एक क्रॉस बनता हुआ नजर आएगा। यह जो क्रॉस का साइन है इसको मिस्टिक क्रॉस कहा जाता है। हाथ में अगर ऐसा मिस्टिक क्रॉस हो तो नेटिव की रुचि ऑकल्ट साइंसेस में रहती है। और इस एरिया में भी आपको हल्की रेखाओं से एक यव का चिन्ह बनता हुआ नजर आएगा। इस तरह का यव का चिन्ह हो तो नेटिव की सिक्स सेंस बहुत अच्छी होती है। इन इन दोनों चिन्हों का हाथ में होना नेटिव की रुचि को ऑकल्ट की तरफ बढ़ाता है। जैसे एस्ट्रोलॉजी है, पामिस्ट्री है, टैरो कार्ड्स, वास्तु, रेकी जैसी विद्याएं हैं, ऐसी चीजों की तरफ भी नेटिव की रुचि रहती है। ऐसे व्यक्ति को आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास हो सकता है। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो, अपने रिलेटिव या मित्र के साथ होने वाला हो, ऐसी चीजों का आभास भी नेटिव को पहले से हो सकता है इस तरह के चिन्ह हथेली में होने की वजह से। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप देखेंगे सूर्य का जो माउंट है आपको यहाँ पर फ्लैट नजर आएगा, लंबी सूर्य रेखा का यहाँ पर अभाव है, लेकिन यहाँ पर एक त्रिकोण का चिन्ह आपको इस एरिया में बनता हुआ नजर आएगा। सूर्य पर्वत के ऊपर इस तरह का त्रिकोण बनना नेटिव को गवर्नमेंट की तरफ से लाभ दिलवाता है। ऐसे व्यक्ति को जीवन में सरकार की तरफ से कुछ ना कुछ बेनिफिट्स होने की संभावनाएं रहती हैं। इवन ओल्ड एज में चलकर गवर्नमेंट की तरफ से पेंशन मिलने के भी काफी अच्छे योग इस तरह के ट्रायंगल की वजह से बनते हैं। अगर हम इनके मरकरी माउंट की बात करें तो भले ही यह माउंट हल्का सा लो सेट है, लेकिन आपको यह एरिया काफी उभरा हुआ भी नजर आएगा। इस तरह का मरकरी माउंट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी अच्छे रहेंगे। आपको यहाँ पर कुछ इस तरह की हल्की खड़ी रेखाएँ भी नजर आएंगी जिन्हें हम हीलिंग लाइंस कहते हैं। ऐसी रेखाएं अगर यहाँ पर मौजूद हों तो नेटिव दूसरों की प्रॉब्लम्स को समझने वाला होता है। अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन के जरिए लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की कैपेबिलिटी ऐसे व्यक्ति के भीतर आपको बखूबी नजर आएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर इनकी जो हार्ट लाइन है काफी अच्छा विष्णु चिन्ह बनाती हुई नजर आ रही है। यहाँ पर जो एक फोर्क बन रहा है इस लाइन में, उस फोर्क को ही विष्णु चिन्ह कहा जाता है। जैसे यह एक ब्रांच निकलने की वजह से एक फोर्क का चिन्ह बन रहा है। ऐसा चिन्ह अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर हो तो ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में काफी अच्छी तरक्की जरूर पाता है। लेकिन यह तरक्की नेटिव को तभी मिल पाती है जब ऐसा व्यक्ति ईमानदारी के रास्ते पर चले, अपनी मेहनत से काम करे और धर्म के रास्ते पर चले। अगर ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर यह चिन्ह बन रहा हो गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करने लगे तो जीवन में बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक सकती है। अब देख सकते हैं इनकी हार्ट लाइन पर कुछ डाउनवर्ड ब्रांचेज आपको नजर आएंगी जिनकी वजह से जीवन में इमोशनल सेटबैक्स मिलने की संभावनाएं भी काफी अधिक रहती हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत अच्छा मनी ट्रायंगल इनकी हथेली में बनता हुआ। हम इस ट्रायंगल की बात कर रहे हैं जो यहाँ पर तीन रेखाओं से बनता है। पहली रेखा यह वाली जिसको कहा जाता है भाग्य की रेखा, दूसरी रेखा यह वाली जिसको कहा जाता है मरकरी लाइन, और तीसरी रेखा यह वाली जिसको कहा जाता है मस्तिष्क की रेखा। ये तीनों रेखाएं मिलकर इस तरह का ट्रायंगल हथेली में बनाती हैं, तो इस ट्रायंगल को मनी ट्रायंगल का नाम दिया जाता है। जिन लोगों के हाथ पर यह ट्रायंगल बनता है, ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में धीरे धीरे कर कर काफी अच्छा धन और प्रॉपर्टी बना पाने में कामयाब रहता है। ऐसा व्यक्ति ओल्ड एज तक पहुंचते पहुंचते काफी रिच बन जाता है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ माइंड की, तो आप यहां पर देख पाएंगे माइंड लाइन काफी अच्छी लंबाई में है, लेकिन बीच में आकर कुछ हल्के गैप्स और ओवरलैपिंग से इस एरिया में जो मिडिल एज में थोड़ा तनाव और स्ट्रेस दे सकते हैं, कुछ इस तरह की स्ट्रेस लाइंस यहाँ पर भी हमें नजर आ रही हैं, जिनकी वजह से कुछ माइनर स्ट्रेस और एंग्जाइटी जैसी दिक्कतें नेटिव को परेशानियां दे सकती हैं। ओवरऑल इस रेखा को देखा जाए तो एक लंबी रेखा है इनके हाथ में, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति की मेमोरी बहुत अच्छी होती है, लॉजिकल पावर काफ़ी स्ट्रांग रहती है और यही वो रेखा है जो अपनी काफ़ी शार्प मेमोरी और काफ़ी अच्छी बुद्धि की वजह से नेटिव को तरक्की दिलवाती है। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें तो आप देखेंगे जीवन रेखा कुछ इस तरह से चलती हुई आगे चलकर इनकी जो भाग्य रेखा है इसी रेखा के साथ मर्ज होकर यह रेखा आगे तक पहुंचती हुई नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है लगभग 75 के आसपास की एज को, 70 से लेकर 75 के अराउंड एज रहने की संभावनाएँ इस तरह की जीवन रेखा इंडिकेट करती है। लेकिन यहाँ पर एक हल्की सी ओवरलैपिंग के साथ इस रेखा का आगे बढ़ना और यहाँ पर कुछ स्ट्रेस लाइंस का इस रेखा को काटना नेटिव को कुछ ना कुछ हेल्थ इश्यूज देता है। कुछ माइनर हेल्थ इश्यूज यहाँ पर यंग एज में भी एक्सपीरियंस हो सकते हैं, लेकिन 55 की एज के बाद नेटिव को ब्लड प्रेशर, थायराइड जैसी दिक्कतें होने की संभावनाएँ भी प्रबल रहती हैं। अगर हम इनके केतु पर्वत पे बनने वाले फिश जैसे चिन्ह की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएँगे कुछ इस तरह की रेखाओं से आपको एक मछली नुमा आकृति यहाँ पर बनती हुई नजर आएगी। इस तरह का चिन्ह केतु पर्वत के ऊपर बनना नेटिव को जीवन में कई बार लंबी दूरी की यात्राएँ देता है। ऐसे व्यक्ति फॉरेन ट्रैवल करते हैं और जीवन में कई बार अचानक धन लाभ होते हैं, जैसे शेयर मार्केट से, लॉटरी से, इंश्योरेंस के जरिए या इनहेरिटेंस के जरिए जीवन में जीवन में धन का लाभ होने के काफ़ी अच्छे योग नेटिव के जीवन में बनते हुए देखे जा सकते हैं। इनके वीनस यानी शुक्र पर्वत की बात की जाए तो यह जो माउंट है आपको काफ़ी उभरा हुआ नजर आएगा। उभरा हुआ शुक्र पर्वत होना बहुत ही पॉजिटिव होता है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएँ पा लेते हैं, हर तरह के कंफर्ट्स ऐसे नेटिव को जीवन में मिलते हैं। लेकिन इस माउंट के ऊपर आपको कुछ इस तरह की बारीक रेखाएँ भी नजर आएँगी, जिनकी वजह से नेटिव को पारिवारिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है। फैमिली लाइफ में नेटिव को कुछ ना कुछ इश्यूज आने की संभावनाएँ रहती हैं। इवन मैरिड लाइफ भी थोड़ी इंस्टेबल रहने की संभावनाएँ इस तरह की रेखाओं की वजह से देखी जा सकती हैं। अगर हम बात करें इनके चंद्र पर्वत की तो आप देखेंगे चंद्र पर्वत के ऊपर काफी सारी रेखाएँ हैं, आपको ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूंगा। यह जो एरिया है चंद्र पर्वत का एरिया कहलाता है। यहाँ से ऊपर की तरफ चलने वाली रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि जीवन में काफी ट्रैवल, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल होंगे, लेकिन काफी सारी आड़ी रेखाओं का यहाँ पर मौजूद होना नेटिव को कुछ ना कुछ बेचैनी और एंग्जाइटी जैसी समस्याएँ देता है। इस तरह की रेखा रेखाओं का होना नेटिव को थोड़ी मेंटल इंस्टेबिलिटी दे सकता है। जीवन में बेचैनी और घबराहट जैसी समस्याएँ भी इस तरह की रेखाओं की वजह से होना पॉसिबल रहता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।